हेलो गुड इवनिंग, नमस्कार, welcome to Exampur. मैं अमित पांडे एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Exampur. हम Exampur कलम से क्रांति, और आज की अगर बात करते हैं तो विशेषतः आपको पता होगा कि आने वाले दिनों में आपका UP Lekhpal, UPSI, UP Constable और यूपी लोअर पीसीएस, साथ ही साथ अपर पीसीएस की जब बात करते हैं तो विभिन्न प्रकार के जो आपके एग्जाम लगे हुए हैं, जहां पे कहीं ना कहीं यूपी जीके का एक बड़ा महत्वपूर्ण सेक्शन उसमें क्वेश्चन के माध्यम से पूछा जाता है। तो उन बिंदुओं को आधारित करते हुए इस क्लास की जब बात करते हैं तो इसकी महत्व काफी ज्यादा हो जाती है। रोज की अगर बात करते हैं तो रोज रात 9 बजे यूपी जीके के सेक्शन के नाम से ये बहुत महत्वपूर्ण क्लास आपके लिए हमेशा उपलब्ध कराई जाती है और उसी क्रम को जारी रखते हुए पुनः आज के दिवस में हम आपके सामने उपस्थित हैं। क्रम की शुरुआत यहीं से करते हैं। जल्दी से जल्दी आप लोग क्लास में जुड़ जाएं और क्लास को लाइक और शेयर कर दें। पुनः ध्यान रखिएगा, अगर जो चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे और जितने लोग आ चुके हैं बहुत अच्छी बात है, और जो लोग आ रहे हैं ध्यान रखिएगा वो पिछले दरवाजे से आएंगे, क्योंकि आगे वाले दरवाजे से आते हैं तो क्लास में डिस्टर्बेंस होता है। तो हम नहीं चाहते कि क्लास में जो आगे बैठ चुके हैं उनको आप धक्का मुक्की करें, पीछे वाले दरवाजे से शांति से आकर के बैठ जाइएगा और चीजों की शुरुआत हम यहीं से करते हैं। जैसा कि हम देख पा रहे हैं, सौरभ मिश्रा, रोहित आनंद, राजवीर सिंह, दीपक यादव, साथ ही साथ ज्योति भारती, अजीत सिंह चौहान, बबीता तोतड़िया, साथ ही साथ आपके लक्ष्मी गुप्ता, महिमा और रिया जायसवाल, पवन यादव, ओम सांक्य और इसके अलावा और भी कई सारे लोग धीरे धीरे जुड़ रहे हैं। तो जल्दी से जल्दी आप लोग क्लास में जुड़ जाएं, इस क्लास को लाइक भी कर दें, साथ ही साथ अपने दोस्तों, मित्रों, मित्रियों तक इस क्लास को शेयर भी कर दें। चलिएगा, विशेषतः शुरुआत यहीं से करते हैं। एक एक क्रम की बाग देवी की कृपा आपके ऊपर सदैव बरकरार रहे, इसी बिंदु के साथ हम एक एक बिंदु की खासा चर्चा करते हैं। ध्यान रखिएगा, स्वाति के द्वारा यह कोट भेजा गया था, काफी महत्वपूर्ण है कि किस्मत से लड़ने में मजा आ रहा है, किस्मत से लड़ने में मजा आ रहा है दोस्तों, ये मुझे जीतने नहीं दे रही है। क्यों? क्योंकि किस्मत की जब बात करते हैं तो आप हमेशा चिल्लाते रहते हैं कि हमारी किस्मत में ये नहीं और हमारी किस्मत में वो नहीं। तो उसी क्रम की जब बात करते हैं तो कह रहा है कि किस्मत से लड़ने में मजा आ रहा है दोस्तों, क्यों? क्योंकि ये मुझे जीतने नहीं दे रही और मैं हार मानने वाला नहीं। ठीक है, क्यों? क्योंकि मैं अपने ऊपर एक तरीके से दृढ़ प्रतिज्ञा कर चुका हूं और उस दृढ़ प्रतिज्ञा के अंतर्गत किस्मत तो हमें जीतने नहीं दे रही, लेकिन मैं हारने वाला भी नहीं हूं। तो इस कारण से इस लड़ाई में काफी आनंद आ रहा है। इस बिंदु के साथ ही अगर जो क्रम की शुरुआत करते हैं तो ध्यान रखिएगा, प्रमुखता से नीसू यादव। एक एक क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के कितने जिले नेपाल के साथ अंतरराष्ट्रीय सीमा को साझा करते हैं। उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश के क्रम में कितने जिले ऐसे हैं जो कि नेपाल के साथ अपने अंतर्राष्ट्रीय सीमा प्रमुखता से क्या करते हैं, साझा करते हैं। और अगर जो इसकी बात करते हैं तो आप भी जानते हैं पांच जिलों का क्रम, छह जिलों का क्रम, सात जिलों का क्रम या फिर आपके आठ जिलों का क्रम। प्रमुख रूप से अगर बात करें तो हमारे उत्तर प्रदेश की सीमा नेपाल के साथ जो साझा होती है वो कितने जिलों के साथ होती है, आप जानते भी हैं। देश के क्रम में अगर जो बात करें तो हमारा उत्तर प्रदेश जो है वो उत्तर प्रदेश विशेषतः दिशा के आधार पर इसका नाम पड़ा है। और इसकी जब बात करते हैं तो इसकी सीमा आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश के साथ साझा होती है, जिसमें हमने कई बार चर्चा किया है किसकी सीमा बिहार के साथ, इसके अलावा झारखंड के साथ, पुनः छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ के अलावा मध्य प्रदेश के साथ। यहां पे देखा जाए तो आपका राजस्थान, राजस्थान के अलावा दिल्ली और दिल्ली के अलावा अगर जो देखा जाए तो यहां पे आपका हरियाणा, पुनः आपका हिमाचल प्रदेश और फिर आपका उत्तराखंड। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश की सीमा आठ राज्य और इसके अलावा एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के साथ साझा होती है। लेकिन हमारे प्रदेश की सीमा एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय देश नेपाल के साथ भी साझा होती है। और नेपाल की जब बात करते हैं तो नेपाल के साथ जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा होती है वो कुल मिला के सात जिलों के साथ साझा होती है। सात जिलों के क्रम की जब बात करते हैं तो आपने सुना भी होगा कि इसकी कुल सीमा पांच सौ उन्यासी किलोमीटर के साथ साझा होती है नेपाल के साथ। और इन सात जिलों का नाम भी ध्यान रखिएगा क्योंकि कई बार इसको पूछा गया है कि इनमें से कौन सा जिला नहीं है। तो पीलीभीत की जब बात करते हैं, इसके अलावा लखीमपुर खीरी की जब बात करते हैं, साथ ही साथ बहराइच की जब बात करते हैं, बहराइच के अलावा आपका श्रावस्ती और श्रावस्ती के अलावा बलरामपुर और बलरामपुर के अलावा आपका अपना जिला सिद्धार्थनगर और साथ ही अगर जो देखा जाए तो यहीं पे आपका महाराजगंज। तो उत्तर प्रदेश के क्रम में सात अलग अलग जिले हो जाते हैं जो क्या करते हैं, अपनी सीमा को, अपने सीमा को क्या करता है, कहीं ना कहीं आपके उत्तर प्रदेश के क्रम में नेपाल के साथ जो ज्यादा होती है, इसका सात अलग अलग जिलों के साथ हो जाता है। एक क्वेश्चन और ध्यान रखिएगा, सीमा को आधारित करते हुए यही क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि हमारे प्रदेश की सीमा सबसे ज्यादा किसके साथ लगती है, तो वो लगती है मध्य प्रदेश के साथ, कुल ग्यारह जिलों के साथ। और यहीं पर सबसे कम की जब बात करता है तो सबसे कम जो साझा होती है वो साझा होती है हिमाचल प्रदेश के साथ, उत्तर प्रदेश का एकमात्र उत्तर जिला, और वो आपको देखने मिलता है किसके रूप में, सहारनपुर की जब बात करते हैं तो उसके साथ साझा होता है। एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है सोनभद्र के रूप में, और सोनभद्र की जब बात करते हैं जिसको हम भारत का उत्तर प्रदेश का स्विट्जरलैंड कहते हैं, इसकी सीमा चार राज्यों के साथ साझा होती है। हमने कई बार चर्चा किया है कि बिहार के साथ, पुनः झारखंड के साथ, इसके अलावा छत्तीसगढ़ और फिर आपके मध्य प्रदेश के साथ। तो क्वेश्चन के रूप में ये सारे कई बार क्या हुए हैं आपके पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश की कौन सी इमारत विश्व के सात आश्चर्यों में से एक आपको देखने को मिलती है। और इसकी जब बात करें तो यहां पे प्रमुख रूप से लाल किला या फिर झांसी का किला या फिर ताजमहल या फिर इनमें से कोई नहीं। अगर जो क्रम की बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? प्रदेश की जब बात करें तो प्रदेश के अंतर्गत कौन सी इमारत ऐसी है जिसको सात अजूबों के अंतर्गत शामिल किया गया है? हालांकि अगर बात करें तो सात अजूबे इस दुनिया में, लेकिन आठवीं की जब बात करते हैं तो आठवीं क्या हो जाती है? अपनी जोड़ी हो जाती है। अपनी जोड़ी की जब बात करते हैं तो यहां पे ध्यान रखिएगा हमारा और आपका संबंध, क्यों? क्योंकि आप भी कहीं ना कहीं इस क्लास का इंतजार करते हैं और हम भी कहीं ना कहीं इस क्लास का पूरी तरीके से इंतजार करते हैं। जब क्लास सबमिट होती है तो यही इंतजार होता है कि अगला दिवस कब नौ बजेगा और आपसे एक रूबरू होने का समय आपके साथ मिल पाएगा। ठीक है, तो आठवें अजूबे की जब बात करते हैं तो ये तो हम ही लोग होते हैं, लेकिन सात अजूबों की जब बात करते हैं तो उसमें से आपके उत्तर प्रदेश का कहीं ना कहीं एक आपका बड़े स्तर पे इमारत शामिल किया गया है। और इसकी जब बात करते हैं तो ये प्रमुखता से आपके ताजमहल के रूप में देखने मिलता है। किसके रूप में? ताजमहल की जब बात करते हैं तो यही ताजमहल प्रमुखता से आपको देखने मिलता है। हमने कई बार चर्चा किया है कि सन उन्नीस सौ तिरासी की जब बात करते हैं तो इसी उन्नीस सौ तिरासी में क्या किया गया था, जो आपके यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट होती है उसमें भी इसको शामिल कर लिया गया था। ठीक है, अगर जो इसकी बात करते हैं तो उन्नीस सौ तिरासी के अंतर्गत क्या किया गया था, जो आपके विश्व लेवल के विभिन्न प्रकार के इमारत होते हैं उन इमारतों के अंतर्गत इसको विशेषतः शामिल कर लिया गया है। आप भी जानते हैं इस इमारत को जो बनाया गया था वो बनाया गया था शाहजहां के द्वारा। शाहजहां की जब बात करते हैं तो इनकी बेबी हुआ करती थी मुमताज बानो बेगम के रूप में, और मुमताज बानो के याद में ही क्या किया गया था, इस आज के समय की सबसे कह सकते हो कि भव्य इमारत की जो संरचना है वो आपके आगरा के अंतर्गत देखने मिलती है। किसके द्वारा? मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा अपनी पत्नी मुमताज बानो के याद में। पुनः ध्यान रखिएगा, ताजमहल के रूप में एक सबसे बड़ी क्वेश्चन की जब बात करते हैं तो यह बहुधा बार पूछी गई है कि इसको जो संरक्षित किया गया है किस रूप में इसको बनाया गया है। तो आपने सुना भी होगा एक शैली होती है महल बनाने की, जिसमें अगर जो देखा जाए तो उसको पित्तदुरा शैली कहा जाता है। होता क्या है, तो जैसे मान लेते कोई सफेद संगमरमर है तो इसके ऊपर क्या की जाती है, इसमें आपके जो छीनी और हथौड़ी होती है उसके माध्यम से क्या की जाती है, डिजाइन कोई बना दी जाती है, और उस डिजाइन में क्या किया जाता है, फिर आपके चाहे सोने की बात हो चाहे चांदी की बात हो, इस तरीके से धातु को गला के उसमें पिरोया जाता है। और धातु के अलावा अगर जो देखा जाए तो इसमें रंगीन पत्थर वगैरह को सजाया जाता है। तो इस तरीके से पित्तदुरा शैली की जब बात करते हैं तो पित्तदुरा शैली के अंतर्गत आपके संगमरमर, सफेद संगमरमर के रूप में प्रमुखता से आपके ताजमहल को बनाया गया है। आज के संदर्भ में आप भी जानते हैं कि यह आपके यमुना नदी के किनारे स्थित है। किन नदी के किनारे? यमुना नदी की जब बात करते हैं तो इस यमुना नदी के किनारे आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। विकास यादव। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत डोम राजा का महल कहां स्थित है।
डोम राजा के महल की जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। और यहां पर अगर जो देखा जाए तो ध्यान रखिएगा कि ये टेट आपके सुपर टेट और यूपी टेट, अगर जो उसमें भी यूपी जीके से संबंधित क्वेश्चन आते हैं तो निसंदेह ये क्लास आपके लिए पुनः उस क्रम में भी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि टीचिंग से संबंधित जो आपके क्वेश्चन होते हैं। हालांकि हमने कई बार चर्चा किया कि जीआईसी आपने सुना भी था, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज का जो अभी यूपीपीसीएस के द्वारा पेपर कराया गया था, जिसमें चालीस नंबर के क्या होते हैं जीएस के क्वेश्चन आते हैं, और उसमें कह सकते हो कि पंद्रह से ज्यादा क्वेश्चन ऐसे देखने को मिले जो आपके उत्तर प्रदेश जीके के ऊपर आधारित कहीं ना कहीं उसके इर्द गिर्द थे, और उन सारे बिंदुओं को हमने एक एक करके अपने क्लास में चर्चा किया था। ठीक है, तो इस कारण से इसके लिए ना परेशान हूं कि आपके आ, टेट और सुपर टेट में जो आपकी कह सकते हो यूपी जीके का सेक्शन होगा उसके लिए ये क्लास इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, तो इस कारण से इस चीज को विशेष ध्यान रखिएगा। क्रम की जब बात करते हैं तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश में डोम राजा का महल कहां पर स्थित है, और पुनः अगर जो क्लास समझ में आती है तो इस क्लास को लाइक भी करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों और मित्र मित्रियों के साथ इस क्लास को शेयर करें। ठीक है, उनको बता दें कि कह सकते हो कि विश्व लेवल की सबसे महत्वपूर्ण क्लास यूपी जीके की क्लास अब आपकी शुरू हो चुकी है रात के नौ बजे से। ठीक है, यहां पे सही जवाब क्या हो जाएगा कि डोम राजा का महल आपके उत्तर प्रदेश में कहां पर देखने को मिलता है। और अगर जो इसकी बात करते हैं तो ये प्रमुखता से हमने कई बार चर्चा किया है आपके बनारस की। ठीक है, बनारस की जब बात करते हैं तो आपने सुना भी होगा कि यहां पे आपके चौरासी घाट और चौरासी घाटों के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के घाट जो हो जाते हैं उसमें कई सारे घाट ऐसे हैं जहां पे क्या हो जाती हैं आपके जब व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो डेथ होने के बाद उसे क्या किया जाता है, अग्नि को समर्पित किया जाता है। और उसी क्रम में अगर जो देखा जाए तो हमारे यहाँ पे एक विशेष कम्युनिटी होती है जो क्या करती है, इस काम को करवाती है, जिनको हम सामान्यतः डोम बोलते हैं। और डोमों को आधारित करते हुए विभिन्न प्रकार के आपके जो संबंधित समुदाय होते हैं वो आपके बनारस में ही निवास करते हैं। तो इनका जो राजा हुआ करता था, इन कम्युनिटी का जो आपका सबसे प्रमुख व्यक्ति होता है जिसको हम डोम राजा भी संज्ञा देते हैं, तो डोम राजा के संबंध में कहीं ना कहीं जो सबसे महत्वपूर्ण आपका महल हो जाता है वो आपका क्या हो जाता है, आपके उत्तर प्रदेश के अंतर्गत यहीं पर आपको देखने को मिलता है। ठीक है, एक चीज ध्यान रखिएगा, प्रमुखता से एक आपने मूवी भी देखी होगी मसान के नाम से, और मसान की जब बात करते हैं तो उसमें किस तरीके से लड़कवा रो रहा था कि ये दुख काहे खत्म ना हो रहा है, उसकी जब बात करते हैं तो वो भी इसी कम्युनिटी से संबंधित देखने को मिलता है। ठीक है, हालांकि बनारस की जब बात करते हैं तो आपने सुना होगा गंगा नदी के किनारे स्थित बड़ा महत्वपूर्ण शहर होता है बनारस, गंगा के बाएं किनारे पर स्थित है। हमने कई बार चर्चा किया है कि बाबा विश्वनाथ की नगरी के रूप में इसको काफी मान्यता मिली है। बनारस के अंतर्गत अगर जो देखा जाए तो मदन मोहन मालवीय के द्वारा बीएचयू की स्थापना प्रमुखता से की गई है। और इसके अलावा अगर जो बात करें तो यहीं पे आपके काशी विद्यापीठ, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ की जब बात करते हैं तो यहीं पे देखने मिलता है। और इसी के अंतर्गत आपका भारत माता मंदिर जब देखा जाता है तो ये आपको यहीं पर देखने को मिलता है। उत्तर प्रदेश का पहला शहर बनारस, जिसको भिखारी मुक्त करने के लिए अभियान भी चालू किया गया था। हमने बताया भी था कि टेराकोटा ग्राइंडर की जब बात करते हैं तो वो भी आपको यहीं पे देखने मिलता है। और रुद्राक्ष नाम से एक आपका कन्वेंशन सेंटर, अत्याधुनिक प्रकार का कन्वेंशन सेंटर की जब बात करते हैं तो ये भी आपको यहीं पर देखने को मिलता है। ठीक है, तो इस चीज को प्रमुख रूप से ध्यान रखिएगा। और भारत के क्रम में अगर जो देखा जाए तो इसको हम मोक्ष नगरी की संज्ञा देते हैं। इसके अलावा इसको पंडों की नगरी की संज्ञा दी जाती है। इसके अलावा अगर जो देखा जाए तो यहीं पे इसको हम क्या बोलते हैं, खास करके विश्वनाथ नगरी की भी संज्ञा देते हैं। और यहीं पे अगर जो देखा जाए तो ये 5000 साल पुरानी शहर के रूप में मान्यता देखने मिलती है और इस कारण से विश्व में सबसे प्राचीन सिटी की भी क्या होती है, संज्ञा इसको दी जाती है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा जब हम बनारस की बात करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के क्रम में अकबर की रानी रानी जोधापुरी का महल कहां पर स्थित है। ठीक है, रानी जोधापुरी की जब बात करते हैं तो इनका आ, प्रमुख रूप से क्या हो जाता है, कहीं न कहीं आपका महल जो देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पे रानी जोधापुरी का महल। शिवा सिंह कह रहे हैं कि इनका मोबाइल टूट गया है। अच्छा, मोबाइल की बात आई तो आज की बात करते हैं। ठीक है, हालांकि वही कहते हैं कि आदमी जब गुस्से में होता है तो अपना होश खो बैठता है। संयोग की बात थी कि शाम के समय बैठ के हम भी अपना क्वेश्चन बना रहे थे, किसके लिए, क्लास के लिए। तो मोबाइल से चूंकि वाईफाई कनेक्ट करते हैं तो उस क्रम में क्या हुआ कि मोबाइल में नेट ना चल रहा था, तो हमने कहा कि अपने ही हाथ से अपनी मोबाइल तोड़ दी। अब क्या कह सकते हैं, पछतावा तो बहुत हुआ, लेकिन फिर भी अब तोड़ दिया तो तोड़ दिया, क्या करें फिर, बाद में फिर दूसरा लेना पड़ा। ऐसी बात ना है, लेकिन वही होती है कि कहते हैं ना कि अपने गुस्से पे कंट्रोल रखना चाहिए, नहीं तो पता चलता है अपना ही नुकसान हो जाता है। ठीक है, चलिएगा, यहाँ पे रानी जोधापुरी के महल की जब बात करते हैं तो इसका क्रम कहाँ से देखने को मिलता है, तो आप भी जानते हैं रानी जोधापुरी। और खास करके आपने सुना भी होगा कि अकबर का जो शासन प्रशासन था, क्योंकि अकबर का संबंध मुगल शासन काल के अंतर्गत आता है, और मुगल लोगों की जब बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं क्या किए थे, अपनी सत्ता को बढ़ाने के लिए, सत्ता को बढ़ाने के क्रम में क्या किया इन्होंने, अपनी जो कह सकते हैं, चूंकि कुछ लोगों से इन्होंने लड़ाई की और कुछ लोगों से इन्होंने क्या किया, कह सकते हैं कि अपने वैवाहिक संबंध स्थापित किए। और इसी वैवाहिक संबंध के अंतर्गत क्या किया इन्होंने, रानी जोधापुरी या जिसको हम खास करके जोधाबाई कहते हैं, तो जोधाबाई के साथ इन्होंने प्रमुखता से अपनी शादी रचाई थी। और अगर जो इसकी बात करते हैं तो इस क्रम में इन्होंने क्या किया, जो अपनी शादी रचाई तो जाहिर सी बात है कि अब इनकी ये रानी हो गई, तो रानी को रखने के लिए इन्होंने प्रमुखता से महल वगैरह बनाया। और अगर जो महल की बात करते हैं तो ये प्रमुखता से आपके फतेहपुर सीकरी के अंतर्गत देखने को मिलता है। कहां पे?
फतेहपुर सीकरी की जब बात करते हैं, जहां पे आपके जोधाबाई का महल, इसके अलावा बीरबल का महल भी यहीं पे आपको देखने मिलता है। साथ ही साथ अगर जो देखा जाए तो यहीं पे आपके तानसेन का भी महल देखने मिलता है। इसके अलावा आपका बुलंद दरवाजा भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है, बुलंद दरवाजा। साथ ही साथ अगर जो बोला जाए तो यहीं पे आपका पंच महल भी आपको देखने मिलता है। हालांकि जोधाबाई के महल को हम जोधाबाई की छतरी भी संज्ञा देते हैं। क्या बोलते हैं? जोधाबाई की छतरी विशेषता से बोला जाता है। तो ये सारे महल क्या हो जाते हैं, ये सारे महल आपके फतेहपुर सीकरी के अंतर्गत प्रमुख रूप से देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए पुनः कि महात्मा बुद्ध की परिनिर्वाण स्थली कहां पर स्थित है? कुशीनगर के अंतर्गत, या फिर आपके बनारस में, या इलाहाबाद में, या फिर आपके कौशाम्बी के अंतर्गत। अगर जो इसकी बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ठीक है, रिया तिवारी फोन ना तोड़ती हैं, अच्छी बात है, तोड़ना भी नहीं चाहिए क्योंकि अपना ही नुकसान हो जाता है, पता चलता है कि बिना मतलब के नुकसान के ऊपर एक नुकसान ही हो जाता है, ठीक है। हालांकि अब हम भी सोचेंगे क्योंकि ये दोबारा हमने किया था, एक बार ऐसे और फ़ोन तोड़ा था, उस टाइम पे हम यूट्यूब पे कुछ वीडियो देख रहे थे तो उस टाइम पे नेटवर्क ना आ रहा था, तो एक बार फ़ोन पटका तो फिर क्या हो गया, आधा डिस्प्ले गया, तो फिर सोचे अच्छा दोबारा पटक दे, हो सकता हो कि पुराना वाला आ जाए, और संयोग क्या हो गया, दोबारा चला गया। लेकिन ये घटना आज की घटना तो कह सकते हैं बड़ी दुखदाई हुई, क्या ही कहें, जो बीत गया बीत गया। चलो यहाँ पे अगर जो देखा जाए तो परिनिर्वाण स्थली, अगर जो इसकी बात करते हैं तो इसका क्रम क्या हो जाता है, और देखा जाए तो परिनिर्वाण स्थली के रूप में आपने सुना भी होगा, हमारे यहाँ पे कुशीनगर जिले का नाम। कुशीनगर की जब बात करते हैं तो बड़े स्तर पे आप भी जानते हैं कि भगवान बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो आपके लुम्बिनी में हुआ था। कहां पे हुआ था? लुम्बिनी की जब बात करते हैं तो लुम्बिनी के अंतर्गत इनका प्रमुखता से जन्म हुआ था। लेकिन यहीं पर ध्यान रखिएगा, प्रमुखता से जब इनका जन्म हुआ था तो एक बार और हमने चर्चा किया था कि ये जब बड़े हो गए थे तो गोरखपुर में नदी के किनारे इन्होंने अपने जो कह सकते हो कि प्रमुखता से राजसी वस्त्र होते हैं उसको छोड़ा भी था। इसके अलावा अगर जो देखा जाए तो यहीं पर इनको बोध गया के अंतर्गत क्या हुआ था, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और बोध गया के अंतर्गत अगर बात करें तो पुनः सारनाथ में क्या हुआ था, इन्होंने अपने जो उपदेश होते हैं अपने पांच शिष्यों को प्रमुखता से दिया था। और उपदेश के अलावा इन्होंने क्या किया था, कुशीनगर में अपने अंतिम समय में क्या किया, कुशीनगर में आ, इनको डेथ हुआ था, जिसमें अगर जो देखा जाए तो जो चंदू नाम का व्यक्ति था उस चंदू के द्वारा कह सकते हो कि कुछ लोग मानते हैं कि खीर खिलाने से, और कुछ लोगों ने बोला कि सुअर की मांस, हालांकि क्या संदेश था ये तो नहीं पता, लेकिन फिर भी कुशीनगर में क्या हुआ था, इनका तबीयत अचानक बिगड़ गया। और तबीयत अचानक बिगड़ने के क्रम में अगर जो देखा जाए तो इनको क्या हो गया था, आ, कह सकते हो कि पेट की बीमारी हो गई थी, और इस क्रम में क्या हो जाती है, इनकी यहाँ पे डेथ हो जाती है। तो इसी कारण से कुशीनगर में आपका भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण मंदिर भी बनाया गया है। एक चीज और ध्यान रखिएगा, क्योंकि इनका जो बड़ा एक कार्यक्रम होता है, चाहे जन्म की बात हो, चाहे ज्ञान प्राप्ति की बात हो, चाहे फिर यहाँ पे इनके डेथ की बात होती है, तो इन सबका संबंध आपके उत्तर प्रदेश से होता है। तो इस कारण से उत्तर प्रदेश को हम बौद्ध धर्म का पालना भी कहते हैं। किसको? उत्तर प्रदेश को बौद्ध धर्म का पालना भी बोला जाता है। ठीक है, एक चीज ध्यान रखिएगा, कुशीनगर के अंतर्गत हमारे यहाँ पे जब हम छठी शताब्दी की बात करते हैं तो उस छठी शताब्दी में 16 महाजनपद हुआ करते थे, जिनमें से 8 आपके उत्तर प्रदेश में थे और एक महाजनपद काफी महत्वपूर्ण होता है जिसको हम मल्ल राजा के राज्य के रूप में देखते हैं, जिसकी राजधानी आज के समय में आपकी जो पड़रौना होती है, कुशीनारा नाम से राज्य था, तो उस कुशीनारा की राजधानी पड़रौना के रूप में आपको देखने को मिलती है। एक चीज और ध्यान रखिएगा, वर्तमान में आप भी जानते होंगे, सुने भी होंगे कि प्रदेश का किन्नर विश्वविद्यालय, आपके प्रदेश का किन्नर विश्वविद्यालय या जिसको हम ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी की संज्ञा देते हैं, वो भी आपका यहीं पर आपका स्थापित किया जाएगा। और इसके अलावा अगर जो देखा जाए तो यहीं पर ध्यान रखिएगा, आपने सुना भी होगा कि हमारे उत्तर प्रदेश के क्रम में इसी कुशीनगर में आज के क्रम की जब बात करते हैं तो इसी कुशीनगर में क्या होगा, अंतरराष्ट्रीय स्तर का एक आपका एयरपोर्ट भी बनाया जा रहा है। ठीक है, एक आपका अंतरराष्ट्रीय स्तर का एयरपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा जब हम कुशीनगर की बात करते हैं। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि माता टीला परियोजना, इस माता टीला परियोजना की जब बात करते हैं तो ये किस नदी पर आपको देखने को मिलती है। और अगर जो इसकी बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा, बेतवा, गंगा, यमुना या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है, सौरभ मिश्रा ना भैया इतना हैवी ना लिए हैं, पता नहीं कौन सा एक वो कहते हैं रियल मी का कोई सेट है, हालांकि हमें तो ना पता, एट आई करके कुछ है। चलिएगा, माता टीला परियोजना की जब बात करते हैं तो ये किस नदी पर आपको देखने मिलती है, बेतवा, गंगा, यमुना या फिर इनमें से कोई नहीं। और क्रम की जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा, आपने सुना भी होगा कि ये बेतवा नदी के ऊपर आधारित है। किसके ऊपर आधारित है? बेतवा नदी की जब बात करते हैं तो इस बेतवा नदी के ऊपर आधारित करता हुआ यह प्रमुखता से आपको देखने मिलता है। हमने कई बार चर्चा किया है कि बेतवा नदी के ऊपर आधारित करता हुआ ये जो परियोजना है माता टीला परियोजना, इसको एक नाम और हम देते हैं, खास करके रानी लक्ष्मी बाई बांध। क्या नाम दिया जाता है? रानी लक्ष्मीबाई बांध या फिर माता टीला बांध की जब बात करते हैं तो ये आपको प्रमुखता से यहीं पर आपको देखने को मिलता है। एक चीज और ध्यान रखिएगा, यही ललित आपके झांसी के अंतर्गत ही एक आपको राजघाट बांध भी देखने को मिलेगा। कौन सा बांध? राजघाट बांध की जब बात करते हैं तो ये भी आपको प्रमुख रूप से यही बेतवा नदी की जब बात करते हैं तो उसी के ऊपर आपको देखने मिलेगा। ठीक है।
किसकी बात करते हैं? आपके उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो इसे झांसी के अंतर्गत ही रानी लक्ष्मीबाई बांध, इसके अलावा राजघाट बांध और एक बांध और आपने सुना होगा खास करके सुकमा डुकमा बांध। क्या नाम होता है? सुकमा डुकमा बांध की जब बात करते हैं तो वो भी आपको यहीं पर ही प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। किसकी बात करते हैं? झांसी की जब बात करते हैं, और झांसी में आप भी जानते हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे रानी लक्ष्मीबाई का नाम आता है और रानी लक्ष्मीबाई के रूप में यहाँ पे रानी लक्ष्मीबाई के संदर्भ में एक आपका संग्रहालय विशेष करके स्थापित किया गया है और इसके अलावा यहीं पर आपको छत्रसाल संग्रहालय भी देखने को मिलता है। पुनः अगर जो बात करें तो यहीं पे रानी लक्ष्मीबाई की याद में एक आपका रानी लक्ष्मीबाई महल भी देखने को मिलता है। और यहीं पे अगर बात करें तो एक चीज और आपने सुना होगा कि हमारे प्रदेश में जो झांसी का संबंध होता है इसको हम एशिया के अंतर्गत डैम सिटी की भी संज्ञा देते हैं। क्या बोलते हैं? एशिया में प्रदेश के अंतर्गत क्या है, सबसे ज्यादा क्या हो जाते हैं यहाँ पे आपके डैम बने हुए हैं, इस कारण से इसको डैम सिटी आप एशिया भी बोला जाता है। और जैसा कि आप सही कह रहे हैं प्रतिभा जी कि आपके जराय मठ की जब बात करते हैं तो वो भी आपका यहीं पे, और यहीं पर अगर जो बोले तो आपका जराय मठ के अलावा यहीं पे आपका परीक्षा डैम भी देख मिलता है। और इस परीक्षा डैम या परीक्षा बांध की जब बात करते हैं तो वो भी आपके बेतवा नदी के ऊपर प्रमुख रूप से स्थित है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा झांसी की जब बात करते हैं। ठीक है, झांसी की जब बात करते हैं तो ये आपको प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। और पीछे हमने चर्चा भी किया था कि अभी रेलवे मिनिस्टर के द्वारा घोषित किया गया है कि झांसी का जो रेलवे स्टेशन का नाम होगा वो रानी लक्ष्मीबाई के नाम से होगा। और इसी झांसी में क्या होगा, एक आपके रेल डिब्बा कारखाना भी बनाया जाएगा। क्या होगा? रेल डिब्बा कारखाना भी प्रमुखता से यहीं पर बनाया जाएगा। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत ट्रांसफार्मर फैक्ट्री किस नगर में स्थित है? ठीक है, ट्रांसफार्मर फैक्ट्री की जब बात करते हैं तो ये प्रमुखता से कहां पर आपको देखने को मिलता है? ठीक है, ध्रुव पाठक करें कि एसआई का स्पेशल जो चीज हो उसे पढ़ाएं। ठीक है, तो एसआई में जो चीजें आपकी पढ़ाई जाती हैं उसके बारे में अब हम कल इस पे थोड़ा सा एक कह सकते हैं शोध करेंगे कि आखिर एसआई में किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं। बाकी यहाँ पे जो चीजें अगर जो आपको समझ में आ रही है एसआई लेवल की तो जरूर एसआई लेवल की ही बात की जा रही है। यहाँ पे ऐसा कोई नहीं है लेवल के अंतर्गत कि यहाँ पे कांस्टेबल की बात की जा रही है या फिर एसआई की। हम तो मिक्सअप लेवल के कह सकते हो कि सारी चीज़ों को मिक्स एक तरीके से करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, हालांकि अगर जो क्लास समझ में आती है तो इस क्लास को थोड़ा सा लाइक और शेयर कर ही दिया करें। ठीक है, बाकी चीज़ें हम अपने स्तर पे कह सकते हो कि बड़े लेवल पे करने की बात करते हैं, जिसमें हर एक पहलुओं को कहीं ना कहीं रिवाइज करने की बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा कि ट्रांसफार्मर फैक्ट्री आपके उत्तर प्रदेश में कहाँ पे स्थित है? तो ध्यान रखिएगा हमारे उत्तर प्रदेश के झांसी की जब बात करते हैं तो इसी झांसी के अंतर्गत ही क्या है आपके ट्रांसफार्मर फैक्ट्री देखने को मिलती है। किसकी बात करते हैं? झांसी की जब बात करते हैं तो इसी झांसी में प्रमुखता से आपकी ट्रांसफार्मर फैक्ट्री देखने मिलती है। और देखिएगा यहीं पे आपने सुना होगा हमारे प्रदेश में केंद्रीय चारा और चारागाह संस्थान की जब बात करते हैं तो ये चारा और चारागाह संस्थान भी आपका यहीं पर स्थित देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा अगर जो देखा जाए तो आपने एक नाम सुना होगा बरुआ सागर का, और बरुआ सागर की जब बात करते हैं तो ये प्रमुखता से एक बड़े स्तर की क्या हो जाती है, झील हो जाती है, और इसकी जब बात करें तो ये भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाता है। हालांकि ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पे एक बार क्वेश्चन पूछा गया था टार्च फैक्ट्री, हालांकि आजकल तो टार्च बनना बंद हो गया है, लेकिन पुनः अगर जो टार्च की बात करते हैं तो टार्च फैक्ट्री प्रमुखता से कहां पे स्थापित है, तो ये ध्यान रखिएगा ये आपके लखनऊ के अंतर्गत प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। पुनः अगर जो देखा जाए तो हमारे यहाँ पे एक बार क्वेश्चन पूछा गया था माचिस फैक्ट्री के ऊपर आधारित, तो माचिस जब से लाइटर आया तब से ये भी बंद हो गया, लेकिन माचिस फैक्ट्री की जब बात करते हैं तो ये कहां पे, तो ये ध्यान रखिएगा ये जो आपका बरेली शहर है तो इसी बरेली शहर में आपको माचिस फैक्ट्री प्रमुख रूप से देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए पुनः कि चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य की जब बात करते हैं तो ये उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रमुखता से आपको देखने को मिलता है, और इसकी जब बात करते हैं तो ये आपको लखनऊ में, बांदा में, बहराइच में या फिर आपके इलाहाबाद में, ठीक है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? साधना पाल जी, ठीक है। यहाँ पे अगर जो देखा जाए तो इसका सही जवाब क्या होगा, जब हम बात करते हैं आपके उत्तर प्रदेश के क्रम में, उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो इस उत्तर प्रदेश के क्रम में चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य, और अगर जो इसकी बात करें तो आपने सुना भी होगा कि ये चंबल नदी के ऊपर आधारित करता हुआ ये बांदा वाले लोकेशन में, कहां पे, बांदा वाले लोकेशन की जब बात करते हैं तो वहीं पे चंबल नदी के ऊपर आधारित करता हुआ, जो कि हमारे यहाँ पे कह सकते हो कि जो डॉल्फिन होती हैं उन डॉल्फिन को संरक्षित करने के क्रम में क्या किया गया है। और इसके अलावा अगर बात करें तो हमारे यहाँ पे जो मगरमच्छ होते हैं, क्रोकोडाइल, उनको संरक्षित करने के लिए ये आपका चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य प्रमुख रूप से स्थापित किया गया है। इसके अलावा अगर बात करें तो अभ्यारण्य के क्रम में एक अभ्यारण्य और भी ध्यान रखिएगा, खास करके बड़ा महत्वपूर्ण होता है कछुआ अभ्यारण्य। अगर जो कछुआ अभ्यारण्य की बात करते हैं तो ये अपने आप में अनोखा होता है, क्यों? क्योंकि कछुआ जाति को संरक्षित करने के लिए एकमात्र अभ्यारण्य और ये आपके बनारस में गंगा नदी के क्रम में देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा हमने चर्चा भी किया था गौ अभ्यारण्य का, और गौ अभ्यारण्य की जब बात करते हैं तो ये कहां पे स्थापित होगा, तो यह आपका मिर्जापुर में देखने को मिलता है, ठीक है। मिर्जापुर की जब बात करते हैं तो वहां पे आपको गौ अभ्यारण्य प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में एकमात्र राष्ट्रीय अभ्यारण्य कौन सा है, और राष्ट्रीय अभ्यारण्य की जब बात करते हैं तो आपने सुना भी होगा दुधवा राष्ट्रीय अभ्यारण्य, या जिसको हम दुधवा राष्ट्रीय उद्यान की भी संज्ञा देते हैं, ठीक है। प्रदेश के अंतर्गत अगर जो देखा जाए तो प्रदेश के अंतर्गत आपका विशेषतः कह सकते हो कि प्रदेश का पहला, पहले की जब बात करते हैं तो पहला अभ्यारण्य कौन सा हो जाता है, और पहले अभ्यारण्य की जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा पक्षी विहार के रूप में जो आपको देखने मिलता है वो आपको देखने मिलता है चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार, जो कि आपके प्रदेश का पहला पक्षी विहार होता है और जो आपके उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले में प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। इसके अलावा प्रदेश का सबसे बड़ा अगर जो बात किया जाए तो ये भी ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा जो हो जाता है उसका नाम होता है लाख बहोसी पक्षी अभ्यारण्य। और लाख बहोसी की जब बात करते हैं तो ये आपका जो यही मेरठ वगैरह का लोकेशन होता है उसके क्रम में ये प्रमुखता से सबसे बड़ा देखने को मिलता है। साथ ही अगर जो देखा जाए तो आपके प्रदेश का सबसे छोटा और सबसे छोटे पक्षी विहार की जब बात करते हैं तो एटा के अंतर्गत खास करके एटा में प्रमुखता से क्या होता है, पटना पक्षी विहार। क्या नाम होता है, पटना पक्षी विहार की जब बात करते हैं तो उसका नाम काफी महत्वपूर्ण होता है, एटा जिले से संबंधित। ठीक है, इसके अलावा अगर जो देखा जाए तो एक अभ्यारण्य और ध्यान रखिएगा, कई बार चर्चा में किया गया है, खास करके हमारे यहाँ पे टाइगर रिजर्व का नाम। और टाइगर रिजर्व की जब बात करते हैं तो तीन होते हैं, एक आपका दुधवा, एक आपका अमनगढ़ और अमनगढ़ बिजनौर में पड़ता है, और एक आपका पीलीभीत टाइगर रिजर्व। पीलीभीत चर्चा में थे, क्यों? क्योंकि इसको अभी हाल ही में टी मल्टीप्लाई टू पुरस्कार भी दिया गया है। सामान्यतः अगर जो देखा जाए तो हमारे यहाँ पे एक कह सकते हो कि मीटिंग हुई थी और उसके आधार पर निर्धारित किया गया कि सन 2022 में हमारे यहाँ पे जो वर्तमान में शेर हैं उनकी संख्या हम दूनी कर लेंगे। लेकिन इस पीलीभीत टाइगर ने रिजर्व ने क्या किया, अभी हाल ही में हमारे यहाँ पे जो वर्तमान बाघों की संख्या थी उसको दूना कर लिया और इस कारण से कह सकते हो कि इसको टी मल्टीप्लाई टू पुरस्कार आपके विशेष करके दिल्ली सरकार के द्वारा दिया भी गया है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत नौचंदी मेला लगता है, लेकिन नौचंदी मेला कहां पर लगता है अगर जो इसकी बात करें। ठीक है, एक चीज थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, कोई है गौतम भाई साहब जो बता रहे हैं कि इतना डीप क्यों बता रहे हैं, तेजी से चलें। ठीक है, तो कोशिश करेंगे, अभी तो हम थोड़ा सा स्लो खड़े हैं लेकिन अगले क्रम में क्या करेंगे, हम आपके सामने दौड़ दौड़ के पढ़ाएंगे। ठीक है, हमारा यही तरीका है, इसमें कोई बदलाव नहीं हो पाएगा, विशेष ध्यान रखिएगा। नो डाउट क्वेश्चनों की संख्या हो सकती हो, गिनती में कम हो, लेकिन जब हमारा एक्सप्लेनेशन की बात की जाती है तो उसके अंतर्गत हमारा हर एक बिंदु के ऊपर आधारित कम से कम 10 बिंदुओं पे चर्चा करना एक मुख्य लक्ष्य होता है। यहाँ पे केवल पढ़ाई नहीं, रिवीजन भी कराई जाती है। तो इस कारण से अगर जो आपको किसी दूसरे क्लास में जाना है तो बिंदास जा सकते हैं, लेकिन तरीके के ऊपर कोई यहाँ पे कमेंट हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारा ये अपने आप का यूनिक तरीका है। जैसे हमें सारी चीजें याद हैं, हम चाहते हैं हमारे साथ जितने लोग जुड़े हुए हैं उनको भी क्या हो, ये सारी चीजें ऐसे ही जैसे हम चीजों को आपके सामने रिवाइज कराते हैं उसी तरीके से याद हो। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन के ऊपर कोई कमेंट नहीं, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन नो डाउट आपको देखने में कम लगते होंगे, लेकिन फिर भी हम क्वेश्चन के साथ रिवीजन ज्यादा मात्रा में करते हैं। ठीक है, तो दौड़ के ना पढ़ा पाएंगे, इस कारण से आपके लिए सॉरी विशेष करके।
चलिएगा, यहाँ पे जब बात करते हैं कि नौचंदी मेला कहाँ पे लगता है, और बहुत सारे लोग चूंकि इक्यावन हजार जब से वैकेंसी आई है तो वो पगला गए हैं कि भैया ये क्लास यूपी टेट के लिए इंपॉर्टेंट है कि ना है, सुपर टेट के लिए इंपॉर्टेंट है कि ना है। बार बार हम कह रहे हैं कि आपके टीचिंग में अगर जो कोई भी क्वेश्चन यूपी जीके के नाम से पूछा जाता है तो इस कारण से ध्यान रखिएगा, आप विशेष आप स्पेशल क्लास के अंतर्गत भले जुड़े हैं लेकिन फिर भी आपके यूपी टेट और सुपर टेट इन सारी परीक्षाओं के लिए भी ये क्लास इंपॉर्टेंट है, तो इस कारण इसके लिए परेशान ना हो, ठीक है। चलेगा, नौचंदी मेले की जब बात करते हैं तो ये कहां पे आयोजित होता है, तो हमने कई बार चर्चा किया है कि आपके मेरठ के अंतर्गत क्या होता है, जब होली के दिवस के बाद आपका रंग बिरंगा त्योहार आपका खत्म हो जाता है, उसके बाद ये क्या किया जाता है, नौचंदी मेला प्रमुखता से आयोजित किया जाता है। ध्यान रखिएगा, नौचंदी का क्रम एक और आपको भी मिलता है, नौचंदी का बसंत पंचमी का मेला। नौचंदी के बसंत पंचमी के मेले की जब बात करते हैं तो ये कहां पे आयोजित होता है, तो ये आपके उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनऊ में प्रमुखता से देखने को मिलता है। नौचंदी की जब बात करते हैं तो एक चीज और ध्यान रखिएगा कि आपके मेरठ के अंतर्गत ही एक महोत्सव आयोजित होता है जिसको हम नाम देते हैं सरधना महोत्सव। सरधना महोत्सव की जब बात करते हैं तो ये बड़े स्तर पर क्या होता है, आपके मेरठ के अंतर्गत ही आयोजित किया जाता है, ठीक है। मेरठ के अंतर्गत अगर बात करें तो मेरठ में ही आपका सरधना महोत्सव भी प्रमुख रूप से मिलता है। और नौचंदी मेले की जब बात करते हैं तो नौचंदी मेला आपके मेरठ में, लेकिन इसके अलावा ध्यान रखिएगा किसी नौचंदी के अंतर्गत एक आपका बसंत पंचमी का मेला लगता है जो कि आपके लखनऊ के अंतर्गत प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर बात करें तो यहीं पे ध्यान रखिएगा कि नौचंदी के साथ ही साथ आपके लखनऊ में एक मेला काफी चर्चा में था जिसका नाम था आठों का मेला। आठों के मेले की जब बात करते हैं तो ये मेला एक ऐसा मेला जो कि कोविड नाइनटीन के कारण क्या हो गया था, 400 साल, चूंकि 400 सालों से लगातार इस मेले को किया जा रहा था, लेकिन अब की बार क्या हुआ कि 400 सालों का क्रम इसको तोड़ते हुए अब की बार इससे क्या किया गया, मेले को कहीं ना कहीं बदल दिया गया। तो इस कारण से ध्यान रखिएगा, आठों का मेला लखनऊ से संबंधित प्रमुख रूप से मेला हो जाता है। प्रदेश के अंदर सबसे ज्यादा मेले कहां पे लगते हैं, तो हमने कई बार चर्चा किया, सबसे ज्यादा मेले आपके मथुरा में छियालीस मेले, और सबसे कम कहीं पे लगते हैं तो वो लगते हैं आपके पीलीभीत में केवल केवल दो मेले, ठीक है। तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे बड़ा कुंभ मेला आपके उत्तर प्रदेश के किस शहर में आयोजित होता है? तो विश्व में सबसे ज्यादा जो बड़ा मेला आपको देखने मिलता है वो आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित होता है, लेकिन इस उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो कहां पे इसका आयोजन किया जाता है, ठीक है। और इसकी जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा ये प्रमुखता से आपके प्रयागराज में देखने को मिलता है। हर बारह साल पे क्या होता है, इसका आयोजन किया जाता है और ऐसी मान्यता है कि विश्व का सबसे बड़ा ये आपका मेला होता है। हालांकि अगर बात करें तो हमारे उत्तर प्रदेश के अलावा पूरे भारत में क्या होता है, चार जगहों पे आपका क्या होता है, कुंभ मेला का आयोजन होता है। और उसके लिए आप एक ट्रिक या फिर सूत्र को याद रख सकते हैं कि कहां कहां पे याद आपको देखने मिलता है। तो प की जब बात करते हैं तो प से आपका प्रयागराज, हु से अगर बात करें तो हा से आपका हरिद्वार, इसके अलावा ऊ की जब बात करते हैं तो ऊ से आपका उज्जैन, और न से जब बात करते हैं तो नासिक। तो पूरे भारत में चार अलग अलग लोकेशन में क्या होता है, बारह बारह साल पे ये आपका मेला आयोजित होता है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, कुंभ का मेला जो कि आपके प्रदेश का सबसे बड़ा मेला होता है। और इसके अलावा अगर जो देखा जाए तो इसी के क्रम में छह साल पे क्या होता है, आपको अर्ध कुंभ का मेला भी देखने को मिलता है। पुनः ध्यान रखिएगा, यहीं पे आपको माघ मेला भी देखने को मिलता है। कौन सा मेला? माघ मेले की जब बात करते हैं तो माघ मेला का भी संबंध यहीं से हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राष्ट्रीय वनस्पति विज्ञान संस्थान कहां पर देखने को मिलता है? और अगर जो इसकी बात करें तो लखनऊ, बनारस, झांसी या फिर अहमदाबाद। ठीक है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? प्रदेश के अंतर्गत अगर जो बात करें तो यहां पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, किसके क्रम में? राष्ट्रीय वनस्पति विज्ञान अनुसंधान संस्थान। और इसकी जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा ये प्रमुखता से आपके लखनऊ में स्थित है। हमने कई बार चर्चा किया है वनस्पति शोध संस्थान, इसके अलावा पुरा वनस्पति शोध संस्थान जो कि बीरबल साहनी के नाम से आपको देखने मिलता है। इसके अलावा अगर जो बात करें तो यहीं पे आपका आ, हमारे यहाँ पे केंद्रीय विष शोध संस्थान और इसके अलावा केंद्रीय औषधि शोध संस्थान की जब बात करते हैं तो ये विभिन्न प्रकार के शोध संस्थान आपको यहीं पे देखने मिलते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ पे केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान की जब बात करते हैं तो वो भी आपको देखने मिलता है। केंद्रीय आम शोध संस्थान की जब बात करते हैं तो वो भी आपको देखने मिलता है। और इसके अलावा यहीं पे आपके गन्ना शोध संस्थान की जब बात करते हैं तो ये भी आपके लखनऊ में देखने को मिलता है। ठीक है, चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश को वर्तमान में कितने संभागों में विभक्त किया गया है। ठीक है, उत्तर प्रदेश को कितने संभागों में डिवाइड किया गया है, उन्नीस, अट्ठारह, बीस या फिर इक्कीस। और यहां पे अगर बात करते हैं तो आपने संभागों के अंतर्गत बड़े स्तर पे पढ़ा होगा कि कहीं ना कहीं साधना कि हमारे यहाँ पे जो संभागों की संख्या होती है, जिनको हम सामान्यतः अपने यहाँ पे मंडल की भी संज्ञा देते हैं, तो मंडल की जब बात करते हैं तो आपने बड़े स्तर पे सुना होगा कि उत्तर प्रदेश 18 अलग अलग मंडलों में डिवाइड है। पुनः ध्यान रखिएगा, हमारे उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश मंडल के रूप में 18 मंडल होते हैं। जिलों की जब बात करते हैं तो जिलों की संख्या क्या हो जाती है, आपकी 75 हो जाती है। यहीं पे अगर जो तहसील की बात करते हैं तो तहसील पुनः ध्यान रखिएगा तीन सौ इक्यावन हो जाती है। ब्लॉक की जब बात करते हैं तो ब्लॉक की संख्या कितनी होती है, तो ये आपकी 825 है। और इसके अलावा अगर जो हम ग्राम पंचायत की बात करते हैं तो ग्राम पंचायत की संख्या उनसठ हजार तिहत्तर हो जाती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा हमारे यहाँ पे नगर निगम की जब बात करते हैं तो नगर निगम की संख्या वर्तमान में सत्रह प्रमुख रूप से। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को विशेष ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए कि उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज स्थित है। उत्तर प्रदेश के अंतर्गत मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज की जब बात करते हैं तो इसकी संख्या आपको कहां पे देखने मिलती है, और इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब हो जाएगा लखनऊ, कानपुर, बनारस या फिर गाजियाबाद। ठीक है।
और क्रम की जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा हमारे प्रदेश के अंतर्गत जो इसकी संख्या देखने मिलती है वो आपके कानपुर के अंतर्गत प्रमुख रूप से देखने मिलती है। ध्यान रखिएगा हमारे उत्तर प्रदेश में कई सारे हैं, लेकिन कानपुर का जो है वो मान्यता प्राप्त पहला है। पुनः ध्यान रखिएगा हमारे यहाँ पे हमने कई बार चर्चा किया है गाजियाबाद का नाम, और गाजियाबाद प्रदेश का एक पहला नगर निगम हो गया है जिसने क्या किया है, अपने आपको बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की जब बात करते हैं जो कि मुंबई में है, और इसके अंतर्गत क्या किया, खुद को रजिस्टर्ड कराया है और जिसके माध्यम से इन्होंने क्या किया, प्रमुखता से अपने लिए पैसे की उगाही भी कर रखी है। ठीक है, उत्तर प्रदेश के क्रम में मथुरा नगर की जब बात करते हैं तो इस मथुरा नगर के अंतर्गत किस शासक के आपको स्तंभ लेख आपको देखने को मिलते हैं। शासकों की जब बात करते हैं तो शासकों के क्रम में किस शासक का आपका स्तंभ लेख आपको प्रमुख रूप से देखने मिलता है, कनिष्क, समुद्रगुप्त, अशोक या फिर आपके बिंदुसार। ठीक है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आपके प्रदेश की जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जब हम बात करते हैं अपने प्रदेश में मथुरा नगर की बात होती है। ठीक है, मथुरा नगरी जिसको हम पेड़ा नगरी की भी संज्ञा देते हैं, तो यहाँ पे जो आपको शासकों के क्रम में कनिष्क की जब बात करते हैं तो इन्हीं कनिष्क से संबंधित क्या हो जाते हैं, आपको कहीं ना कहीं कह सकते हो आपके प्रदेश में खास करके स्तंभ लेखों के अंतर्गत इनकी कुछ संख्या आपको देखने मिलती है। ध्यान रखिएगा मथुरा के अंतर्गत ही आपको कुषाण काल के क्या होते हैं, कुछ आपके सिक्के भी प्रमुख रूप से देखने मिलते हैं। बुद्ध भगवान की जब बात करते हैं तो बुद्ध भगवान की जो आपकी मूर्ति बनी है वो प्रमुखता से पहली बार मथुरा शैली के अंतर्गत ही बनाई गई है। और यहीं पर अगर जो बात करें तो आपने सुना होगा सोलह महाजनपदों के अंतर्गत जो सूर वंश हुआ करता था, तो उस सूर वंश के अंतर्गत सूरसेन, खास करके सूरसेन राजा की जब बात करते हैं तो उनका संबंध यहीं से होता है और जिनकी राजधानी क्या थी, मथुरा हुआ करती थी। ठीक है, तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत सूक्ष्म यंत्र बनाने वाला औद्योगिक केंद्र कहां पर स्थित है? और सूक्ष्म यंत्रों की जब बात करते हैं तो उनसे संबंधित आपका जो केंद्र होता है लखनऊ में, हाथरस में, गाजियाबाद में या फिर आपके कानपुर में। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ठीक है, यहां पे अगर जो देखा जाए तो सूक्ष्म यंत्र बनाने वाला औद्योगिक केंद्र आपके उत्तर प्रदेश में कहां पे देखने मिलता है? और इसकी जब बात करते हैं तो प्रमुखता से, हाँ कोमल वर्मा बिल्कुल सही कह रहे हो कि सूरसेन की कैपिटल क्या थी आपकी, मथुरा हुआ करती थी। ठीक है, यहां पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, किसकी बात करते हैं कि सूक्ष्म यंत्र बनाने वाला औद्योगिक केंद्र आपके प्रदेश में स्थित है। तो इसकी जब बात करते हैं तो आप भी जानते हैं कि हमारे यहाँ पे जो छोटे-छोटे आपके विभिन्न प्रकार के उद्योग में लगने वाले यंत्र होते हैं उनको बड़ी मात्रा में आपके उत्तर प्रदेश के लखनऊ में बनाया जाता है। ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत अयोध्या में जो आपका स्थित शिलालेख है वो किस काल का आपको देखने मिलता है? मौर्य काल, गुप्त काल, शुंग काल या फिर कुषाण काल। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा?
ठीक है, आपके प्रदेश की जब बात करते हैं तो आपके प्रदेश के क्रम में शिलालेखों में, क्योंकि आप भी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में विभिन्न प्रकार के अलग अलग लोकेशन में क्या है, शिलालेख प्राप्त हुए हैं। और उन शिलालेखों की जब बात करते हैं तो एक शिलालेख क्या हो जाती है, आपके उत्तर प्रदेश से देखने को मिलता है। और इसकी जब बात करते हैं तो ये अयोध्या में स्थित है। तो अयोध्या में जो आपका शिलालेख स्थित है वो किससे संबंधित होता है, किस काल से संबंधित हो जाता है, ध्यान रखिएगा। इस काल की जब बात करते हैं तो आपने सुना भी होगा कि हमारे यहाँ पे शुंग काल की जब बात करते हैं तो इसी शुंग काल से संबंधित आपका प्रमुखता से अयोध्या में स्थित शिलालेख देखने को मिलता है। किस काल से? शुंग काल की जब बात करते हैं तो इस शुंग काल से संबंधित आपका शिलालेख अयोध्या में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं पुनः आपके लिए कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत चौखंडी स्तूप कहां पर स्थित है। किसकी बात करते हैं? चौखंडी स्तूप की जब बात करते हैं तो ये प्रमुखता से कहां पे देखने मिलता है। और इसकी जब बात करते हैं तो ये इलाहाबाद में, गोरखपुर में, कौशाम्बी में या फिर आपके सारनाथ के अंतर्गत। ठीक है, इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा कि हमारे यहाँ पे चौखंडी स्तूप, और चौखंडी स्तूप की जब बात करते हैं तो इसका क्रम क्या हो जाएगा। चौखंडी स्तूप आपने नाम भी सुना होगा, खास करके ये भगवान बुद्ध की याद में राजा अशोक के द्वारा बनाया गया है। और चौखंडी स्तूप की जब बात करते हैं तो आपने बड़े स्तर पे सुना होगा कि ये आपके सारनाथ में स्थित है। कहां पे? सारनाथ की जब बात करते हैं तो इसी सारनाथ के अंतर्गत राजा अशोक के द्वारा भगवान बुद्ध की याद में चौखंडी स्तूप बनवाया गया है। क्योंकि सारनाथ की जब बात करते हैं तो यहीं पे भगवान बुद्ध के द्वारा पहला उपदेश दिया गया था। और उपदेश के क्रम में अगर बात करें तो एक जगह पड़ता है जिसका नाम होता है मूलगंध कुटी बिहार। क्या नाम होता है? मूलगंध कुटी बिहार की जब बात करते हैं तो जहां पे इनके जो पांच साथी मित्र थे इनको पहली बार उपदेश दिया गया, तो यहीं पर आपको मूल गंध कुटी बिहार की जब बात करते हैं तो वहीं पे आपको चौखंडी स्तूप प्रमुखता से देखने मिलता है। इसके अलावा अगर जो बोलें तो यहीं पे आपको धमेख स्तूप भी देखने को मिलता है। कौन सा स्तूप? धमेख स्तूप की जब बात करते हैं तो वो भी आपको यहीं पे देखने मिलता है। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, जो आज के समय में हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है, राष्ट्रीय चिन्ह की जब बात करते हैं जिसको आप जानते हैं, जिसको हम अशोक चिन्ह की भी संज्ञा देते हैं, तो वो अशोक का चिन्ह जो सारनाथ में प्रमुखता से आपको देखने मिलता है वो भी आपका यहीं से संबंधित हो जाता है। ठीक है, जिसको हम आज के क्रम में अगर बोलें तो तिरंगे का जो चक्र होता है या फिर जो आपके शेरों की निशानी है वो भी आपकी क्या हो जाती है, इसी से संबंधित हो जाती है। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के क्रम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का शुभारंभ सर्वप्रथम किस नगर में हुआ था। और अगर जो इसकी बात करें तो आपके लखनऊ में, मेरठ में, इलाहाबाद में या फिर आपके कानपुर के अंतर्गत। ठीक है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा?
इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि हमारे उत्तर प्रदेश के अंतर्गत, उत्तर प्रदेश के अंतर्गत क्रांति की जो शुरुआत अठारह सौ सत्तावन में हुई थी वो मुख्यतः कहां से हुई थी? और आप भी जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति 10 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू किया गया था और ये मुख्य रूप से मेरठ से हुआ था और इस कारण से इसको हम क्रांति नगरी की भी संज्ञा देते हैं। खास अगर जो देखा जाए तो इसको हम खेल नगरी की भी संज्ञा देते हैं। और अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यहाँ पे एक खेल विश्वविद्यालय बनाए जाने की बात भी की थी कि मेजर ध्यानचंद के नाम से यहाँ पर एक खेल विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसको हम कैंची नगरी की भी संज्ञा देते हैं। और यहीं पर हमने बोला था कि पशुओं के ऊपर आधारित करता हुआ एक आपका पशु संग्रहालय भी आपके मेरठ में स्थापित किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए कि किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? संयुक्त प्रांत की जब बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश का नाम चेंज करके संयुक्त प्रांत किया गया, लेकिन ये कब किया गया? उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ पचास या फिर उन्नीस सौ बयालीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आपके उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो इस उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया, लेकिन संयुक्त प्रांत की जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? और संयुक्त प्रांत की जब बात करते हैं तो आपने सुना भी होगा कि हमारे प्रदेश का जो नाम चेंज हुआ था वो 24 जनवरी को हुआ था, 24 जनवरी सन 1950 को। तो इस 24 जनवरी सन 1950 को हमारे उत्तर प्रदेश का नाम चेंज करके आज का उत्तर प्रदेश कर दिया गया है। तो इस तरीके से संयुक्त प्रांत की जब बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत जो रखा गया है। ठीक है, अरे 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 सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे जो बिंदु पूछा वो संयुक्त प्रांत को लेकर के पूछा है कि उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत कब रखा गया था। माफ करिएगा, ये अगर जो पूछता कि संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश कब रखा गया तो ये आपका 1950 हो जाता, लेकिन यहाँ पे उल्टा पूछा गया कि जो आज का उत्तर प्रदेश है इसका नाम संयुक्त प्रांत कब रखा गया, तो जब पहली बार आपका चुनाव हुआ था सन 1935-36 में, तभी क्या किया गया था, इसका नाम चेंज करके रखा गया था। ठीक है, तो इस चीज को थोड़ा सा अपडेट कर लेंगे। बाई चांस थोड़ी सी गलती हो गई, क्यों? क्योंकि उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत के बारे में पूछा गया था, तो पहले तो आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत था, लेकिन बाद में इसको हमने मिला करके क्या कर दिया, संयुक्त प्रांत रख दिया, और ये किया था 1935-36 के अंदर। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत विधानसभा की जब बात करते हैं तो इस विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास है? विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास है? और अगर जिसकी बात करें तो ये प्रमुखता से राज्यपाल, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री या फिर किसी को नहीं। ठीक है, आपके प्रदेश की जब बात करते हैं तो आपके प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का प्रमुखता से अधिकार किसके पास है? ठीक है, और पुनः अगर जो क्लासेस समझ में आती हैं तो इस क्लास को अपने भाई बंधुओं के साथ क्या करेंगे, कहीं न कहीं शेयर करेंगे, उसके साथ बताने की कोशिश करेंगे कि आपके सबसे महत्वपूर्ण क्लास यूपी जीके के ऊपर आधारित करती हुई आपकी क्लास चल रही है और अपने अंतिम पड़ाव में है। अगर जो जुड़ना चाहते हैं तो इसके साथ जुड़ सकते हैं। क्रम की जब बात करते हैं तो आपने सुना होगा कि विधानसभा को भंग करने का जो पूरा अधिकार होता है वो आपके प्रदेश में राज्यपाल महोदय को होता है। किसको? गवर्नर की जब बात करते हैं तो यही गवर्नर आपके राज्य में, राज्य के संदर्भ में क्या करता है, जो विभिन्न प्रकार की आपकी विधानसभा होती है उसको भंग भी करता है। इसके अलावा अगर जो बात करें तो ये सत्र को चालू भी करता है। सत्रावसान की जब बात करते हैं तो इसको चालू किया जाता है और इसके अलावा सत्र की जब बात करते हैं तो सत्र को आहत भी करता है, या यूं कह सकते हैं कि सेशन जो होता है उस सेशन को चालू भी करता है और उस सेशन को ये समाप्त भी करता है। पुनः ध्यान रखिएगा, ये राज्य में जो बहुमत दल का नेता होता है उस नेता को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त भी करता है। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस शहर में लाइट हाउस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया? क्या है लाइट हाउस प्रोजेक्ट की जब बात करते हैं तो ये प्रमुखता से आपके उत्तर प्रदेश में नरेंद्र मोदी सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया, लेकिन ये कहां पर लॉन्च किया गया? और अगर जो इसकी बात करते हैं तो ये देख मिलता है गोरखपुर, बनारस, लखनऊ या फिर आपके कानपुर में। कहां पे इसको लागू किया गया? आकाश राणा पूछ रहे हैं कि ये यूपीपी के लिए क्लास ले सकते हैं? बिल्कुल, आप बहुत गलत जगह पे आ गए हैं। अगर जो आप यूपीपी की तैयारी करते हैं और उसमें अगर जो आप यूपीजी के पढ़ रहे हैं तो ये ध्यान रखिएगा, आज ही नोट कर लीजिए, क्योंकि यूपीजी के यूपीपी में कभी नहीं पूछा जाता है। तो अगर जो आप इस क्लास में जुड़े हैं तो बिल्कुल गलत जगह पे जुड़े हैं, आपको किसी ने मिथ्या एक तरीके से गलत लिंक शेयर कर दिया। अभी अभी आपके पास समय है कि अभी क्लास को तुरंत क्विट करिए और भोजपुरी गाना सुनना चालू कर दीजिए, क्योंकि उससे संबंधित क्वेश्चन आपके क्या होते हैं यूपीपी में तुरंत तरीके से पूछे जाते हैं कि खेसारी लाल का अभी तात्कालिक गाना कौन लॉन्च किया गया, और निरहुआ की जब बात करते हैं तो निरहुआ किस प्रकार की होटलाली चूसने में माहिर था, या फिर रवि किशन की जब बात करते हैं तो रवि किशन कहाँ के सांसद थे, और इसके अलावा मनोज तिवारी के द्वारा कौन सा बिरहा गाया जाता है। ठीक है, यही सारे क्वेश्चन यूपीपी में पूछे जाते हैं, ना कि उत्तर प्रदेश जीके पूछे जाता है। तो गलत जगह पर आप आ चुके हैं, बिल्कुल तुरंत ही क्लास को छोड़ दीजिए, क्योंकि ये आपके लिए गलत हो गया है। ठीक है, किसी ने गलत आपको भरमा दिया है। चलिएगा, यहाँ पे जब बात करते हैं तो लाइट हाउस प्रोजेक्ट की जब बात करते हैं तो आपने सुना भी होगा कि हमारे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंतर्गत इसको चालू किया गया। विशेषतः अगर जो देखा जाए तो पूरे भारत के अंतर्गत छह अलग अलग राज्यों में क्या किया गया, सात जगहों पे लाइट हाउस प्रोजेक्ट नाम के एक योजना की शुरुआत की गई, जिसमें यही किया गया था कि जो आपके शहर के गरीब व्यक्ति होते हैं उन गरीब व्यक्तियों को क्या होगा, कम पैसे में, इसी नाम से इसीलिए इसको नाम भी दिया गया लाइट हाउस प्रोजेक्ट, जिसके अंदर क्या कहा जाता है कि कम पैसे के अंतर्गत क्या होगा, लोगों को रहने के लिए क्या होगा, कहीं ना कहीं प्रमुखता से आपका इनको आवास मुहैया कराया जाएगा। और उस क्रम की जब बात करते हैं तो लखनऊ, आपके उत्तर प्रदेश से लखनऊ को भी क्या किया गया, इसमें चालू किया गया। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से पद्म विभूषण से सम्मानित पंडित राजन साजन मिश्रा का अभी क्या हो गया है, निधन हो गया। अगर जो इनकी बात करते हैं तो ये किस घराने से संबंधित थे? ठीक है, राजन मिश्रा की जब बात करते हैं तो।
राजन मिश्रा का संबंध आपको देखने को मिलता है। ठीक है, राजन मिश्रा की जब बात करते हैं तो ये राजन मिश्रा का संबंध आपके किस घराने से होता है? लखनऊ घराना, आगरा घराना, बनारस घराना या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? और आप भी जानते होंगे इनका नाम बड़े स्तर पे आपने सुना होगा। राजन मिश्रा की जब बात करते हैं तो ये आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित होते हैं और उत्तर प्रदेश के क्रम में अगर जो देखा जाए तो इनका संबंध आपके बनारस घराने से हो जाता है। दो भाई बंधु थे, राजन साजन मिश्रा। राजन साजन मिश्रा की जब बात करते हैं तो ये दोनों एक प्रमुखता से संगीतकार थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार से सम्मानित नहीं है? पूरा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार की जब बात करते हैं तो हमारे क्षेत्र में खास करके जो महिलाएं क्या होती हैं, खेल से संबंधित होती हैं। ध्यान रखिएगा, लक्ष्मण पुरस्कार की जब बात करते हैं तो लक्ष्मण पुरस्कार पुरुषों को दिया जाता है जो खेल से संबंधित होते हैं, लेकिन उन महिलाओं को रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार दिया जाता है जो आपके खेल से संबंधित होती हैं। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा कि कौन इसमें इसके अंतर्गत रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार नहीं प्राप्त किया है। तो अगर जो इसकी बात करते हैं तो इसके अंतर्गत आपने सुना होगा अंकिता मौर्य का नाम। अंकिता मौर्य की जब बात करते हैं तो ये अंकिता मौर्य हमारे यहाँ से संबंधित नहीं है खेल के क्रम में। बाकी की जब बात करते हैं तो साक्षी जौहरी, हिमानी सिंह और वंदना कटारिया, इन सारों को क्या किया गया, प्रमुखता से रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार जो कि खेल के संबंध में एक प्रमुख पुरस्कार है उसको दिया गया। ठीक है, इसकी जब बात करते हैं तो इसका क्रम देखने को मिलेगा कि निम्नलिखित में से कोयले से प्राप्ति की उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो ये उत्तर प्रदेश के किस जिले से होती है। कोयले की प्राप्ति की जब बात करते हैं तो इस कोयले की प्राप्ति आपके उत्तर प्रदेश में कहां पे देखने को मिलता है। ठीक है, और अगर जिसकी बात करें सोनभद्र में, ललितपुर में, महोबा में या फिर आपके चंदौली के अंतर्गत। ठीक है, उत्तर प्रदेश की जब बात करते हैं तो इस क्रम में प्रमुख रूप से कहां पे आपको, कहां पे आपको उत्तर प्रदेश के क्रम में कोयले की प्राप्ति देखने को मिलती है। कोयले की प्राप्ति विशेषतः कहां से आपको प्रमुख रूप से देखने मिलती है। और इसकी जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा ये आपका सोनभद्र जिला, सोनभद्र की जब बात करते हैं तो यहाँ पे रेणुकूट का नाम, रेणुकूट की जब बात करते हैं तो इस रेणुकूट सोनभद्र में बड़े स्तर पे आपके प्रदेश में क्या होता है, कोयले की प्राप्ति प्राप्त होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए पुनः कि उत्तर प्रदेश के क्रम की जब बात करते हैं तो इस उत्तर प्रदेश में भारतीय सिनेमा की जो पहली फिल्म थी जिसका नाम आलम आरा के रूप में देखने मिलता है, और इस आलम आरा के निर्देशक की जब बात करते हैं तो उनका नाम था बीपी मिश्रा। बीपी मिश्रा की जब बात करते हैं तो इनका संबंध आपके उत्तर प्रदेश के क्रम में होता है, तो ये उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित आपको देखने मिलते हैं। और इनकी जब बात करते हैं तो इनका संबंध गोरखपुर से, देवरिया से, लखनऊ से या फिर आपके गोंडा से। ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट में बताना है। और पुनः अगर जो क्लास में कोई भी बिंदु ना समझ में आती है या फिर क्लास के बारे में कोई भी बिंदु ऐसी है जिसको आप शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में उसके बारे में बताएंगे और उसके आधार पे हम क्या करते हैं, अगले दिवस में उसके ऊपर सुधार करने की पूरी कोशिश करते हैं। ठीक है, तो चलिएगा आज के लिए क्लास यहीं तक रखते हैं। बाकी पुनः ध्यान रखिएगा कि कल की क्लास में मिलेंगे, लेकिन इस क्वेश्चन का जरा ध्यान से आप लोग जवाब करेंगे। कमांड खास करके जो आपका कमेंट बॉक्स होता है, हमने देखा है कि क्वेश्चन तो हम दे देते हैं लेकिन आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब नहीं करते हैं। आज का दिवस आखिरी होगा, अगर जो आप जवाब करेंगे तो फिर अगले दिन क्वेश्चन मिलेगा, नहीं करेंगे तो फिर आगे से क्वेश्चन नहीं मिलेगा। ठीक है, तो चलिएगा आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी अगली क्लास में पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए thank you, all the best, good night, शुभ रात्रि।